उस्ताद जी, आपका जो इतना लंबा तजुर्बा है उसके आधार पर अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आज की जो पीढ़ी है या आज जो मौजूदा परिवेश है, परिदृश्य है भारतीय शास्त्रीय संगीत का, उसको आप किस तरीके से देखते हैं?
आजकल अफसोस ये है कि ज़्यादातर लोग अब लाइफ में शॉर्टकट ढूंढ रहे हैं कि जल्दी से हम बहुत बड़े आदमी बन जाएं, जल्दी से हम बहुत पैसे वाले बन जाएं। हमारे म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स में एक शॉर्टकट आया, वो कीबोर्ड, यानी जापान या थाईलैंड या जहाँ से भी वो बनता है, तो हज़ारों म्यूज़िशंस की रोज़ी रोटी ख़त्म हो गई उससे, क्योंकि वो कीबोर्ड फ्लूट की आवाज़ निकाल रहा है, सितार की निकाल रहा है, हर चीज़ की। खुदा का शुक्र है sarod की आवाज़ अभी उसमें नहीं आई है, लेकिन शायद आ जाए वो भी, you never know. तो कीबोर्ड एक, I mean you feel proud कि भाई एक इंसान ने एक ऐसा साज बनाया है कि you feel proud कि एक ह्यूमन बीइंग ने ये, it's a greatest achievement of human being कि कीबोर्ड बनाया या फैक्स मशीन बनाया, मोबाइल बन गए। लेकिन मोबाइल के ख़तरे अब रोज़ आप अखबारों में देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं। तो जितने इन्वेंशन हो रहे हैं उनके ख़तरे भी बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन वो है कि ट्रेडिशन और टेक्निक वन है, ये फ्रेंडली होना है, और ह्यूमन टच जो है, ये इलेक्ट्रिक इंस्ट्रूमेंट्स बने, और ये इलेक्ट्रिक का जो कॉन्सेप्ट है ये साउथ इंडिया से शुरू हुआ। साउथ इंडिया में सबसे वीक आवाज़ है वीणा की, बहुत ही कमज़ोर, बड़े बड़े वीणा वादक थे वहाँ, लेकिन कई वीणा वाले ऐसे थे जिन्होंने इलेक्ट्रिक उसमें करंट लगा दिया तो आवाज़ लाउड हो गई। अब इतनी लाउड हो गई कि वो बर्दाश्त के बाहर हो जाती है, वो इतना लाउड कर देते हैं वीणा वाले। फिर हमारे किसी वायलिन वालों ने भी इलेक्ट्रिक लगाया, किसी सितार में भी। तो वो इलेक्ट्रॉनिक दुनिया बढ़ती जा रही है, और इलेक्ट्रिक और जिसको हम बिजली कहते हैं उसका एक बहुत बड़ा योगदान है हमारी दुनिया में, लाइट का, पंखे। लेकिन म्यूज़िक में ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक होने से आदमी को बजाय शांति देने के वो अशांत हो जाता है आदमी, नॉइज़ होने लगती है, शोर शराबा होने लगता है। लेकिन संगीत में जो ह्यूमन टच होता है, उसी ह्यूमन टच से या इंसान की आवाज़ से या साज से लोगों को शांति मिलती है, खुशी मिलती है और बड़ी बड़ी बीमारियां दूर हो जाती हैं अगर अपीलिंग म्यूज़िक आदमी सुने तो।
आपकी जो अगली पीढ़ी है, अमान, अयान, दोनों बहुत एक तरीके से आपकी जो परंपरा है उसको बहुत सही दिशा में आगे लेकर जा रहे हैं। क्या कुछ सिखाया है आपने उन्हें, एक गुरु के तौर पर, एक पिता के तौर पर, क्या संस्कार दिए हैं आपने उन्हें?
भगवान की कृपा है कि अमान अयान भी ज़िम्मेदार बन गए हैं, अब उनको मुझे कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि रियाज़ करो। जब भी कॉन्सर्ट होता है तो वो अपने अपने कमरों में sarod लेके रियाज़ करते रहते हैं। तो ये, और आज भी मैं ये कह रहा हूँ कि हर संगीतकार के लिए एक ये लंबी यात्रा होती है। खुदा करे हर संगीतकार अपनी मंजिल तक पहुँचे और विद डिसिप्लिन एंड डिग्निटी, क्योंकि क्लासिकल म्यूज़िक एक एलिफेंट वॉक है। You have to walk with dignity and elegance. हम किसी रैट रेस में नहीं है, किसी दौड़ में नहीं है, हमारी फील्ड में कोई हार जीत नहीं है। हार जीत की दुनिया में दुनिया इंटरेस्टेड है, हार जीत की दुनिया स्पोर्ट्स है कि कोई किसी दिन जीत रहा है, कोई हार रहा है, किसी को मारना है, किसी को गिराना है, दंगल हो रहे हैं, पहलवान किसी को मार रहा है, कोई जीत रहा है, कोई हार रहा है। तो हमारी फील्ड में खुदा का शुक्र है कि ये हार जीत नहीं है, और लेकिन यंग म्यूजिशंस को सही वक्त पर प्रोत्साहन मिलता रहे, यही मैं चाहता हूँ।
हमने सुना है उस्ताद जी कि एक कार्यक्रम के सिलसिले में आप गए हुए थे और वहीं सुब्बलक्ष्मी जी से आपकी मुलाकात हुई और फिर उसके बाद वो मुलाकात जो है वो शादी में एक रिश्ते में तब्दील हुई। तो क्या है ये दिलचस्प किस्सा, ज़रा बताएं हमारे दर्शकों को।
नहीं, कलकत्ते में ही कला संगम म्यूज़िक फेस्टिवल होता था और वहीं पर बहुत कलाकार उस्ताद अमीर खान साहब भी गा रहे थे और भी बहुत विलायत खान साहब भी बजा रहे थे। इनका भी डांस था क्योंकि ये आसाम की एक बहुत ही कल्चर्ड परिवार की बेटी हैं और इन्होंने डांस रुकमणी अरुणडेल से सीखा, जो भरतनाट्यम का कला क्षेत्र जो है आज भी है वो चेन्नई में। तो इनका डांस देखा और वो डांस देखते वक्त ऐसा लगा कि जैसे भगवान ने इनको मेरे लिए भेजा है। और उसके बाद एक हिस्ट्री है कैसे मिले, क्या हुआ। फिर उनके पूरे परिवार से जो उनके पिताजी थे, मेरे फादर इन लॉ परशुराम बरुआ, वो आसाम फिल्म के पहले हीरो थे। उनके बड़े भाई थे पीसी बरुआ, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, कांग्रेस के थे वो। और घर में टी गार्डन का बिजनेस, यही काम था। तो उन सारे बुज़ुर्गों का आशीर्वाद मिला और उनका प्यार आशीर्वाद, और वहाँ से फिर हमारा रिश्ता आसाम के साथ। अब आज आसाम में मुझे सन इन लॉ ही कहते हैं वहाँ पर, और बहुत प्यार मिला है। और ये हमारे परिवार की एक बहुत बड़ी, यानी कलाकार तो हमेशा कलाकार ही रहता है, ये कहना गलत हुआ कि उन्होंने डांस छोड़ दिया, वो छोड़ता कोई नहीं है, लेकिन स्टेज पर नहीं है, वो अलग बात है। बट लेकिन जो उनका योगदान है हमारे परिवार में, और अमान अयान की माता के रूप में, मेरी पत्नी के रूप में, डॉटर इन लॉ के रूप में, तो बहुत बड़ा योगदान है। इसीलिए राग शुभलक्ष्मी बना, वो पहली बार हम चेन्नई में बजाया हमने, वो उनके बर्थडे पे हमने प्रेजेंट किया था कि भाई इन्होंने हमको इतना दिया है, दो पुत्र दिए हैं और हम एक शांति, सुख शांति घर में दी है, तो हम क्या दे सकते हैं। तो ये राग बना वहाँ। और
अगर आप उसको गुनगुना दें तो बात
ये राग भी समागम के अंदर है। डारा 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 री रा डारा री रा डारा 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 डा डा डारा डा डा डारा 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 री रा डारा री रा डारा डारा। तो एक मेलोडी है, एक धुन है। तो इस ऑर्केस्ट्रा में भी समागम में इसको बजाया है। तो यह है कि नए नए राग, नई नई मेलोडी आना स्वाभाविक है, ये नेचुरल है, अननेचुरल नहीं है। कई कलाकार आपको ऐसे मिलेंगे, संगीतकार कहेंगे भाई नए राग कुछ नहीं होते, तो बच्चे बच्चे पैदा करना बंद कर दो भाई। तो नए राग ऐसा होता है कि उसमें कई रागों का ग्लिम्सेस होते हैं। ये फलाने राग का, ये उस राग का शेड आ गया है, उस राग का शेड आ गया, उस राग का ये है। बच्चे की भी तो वही आइडेंटिटी है। देखो इसकी आंखें बाप से मिलती हैं, उसकी नाक माँ से मिलती है, उसका माथा ना दादाजी से मिलता है। तो शबाहत एक शक्ल में घर वालों की, माँ बाप की या नाना की, दादा की कुछ अंश बच्चे की शक्ल पे होते हैं। वैसे ही राग है। सारा क्रिएशन सात सुर का है। आप दरबारी गा रहे हैं तो उसमें भी आपको कई ऐसे फ्रेजेस लगेंगे कि फ़लाने राग का फ्रेज़ है, ये फ़लाने राग का फ्रेज़ है। तो ये नेचुरल है। बच्चे की शक्ल अगर किसी से ना मिले तो फिर बच्चे पे शक पैदा हो जाएगा। <laughs>
आपको तमाम पुरस्कार मिले, तमाम सम्मान मिले, लेकिन अगर मैं सही हूं तो अभी भी आप अपने आप को जो कहलवाना पसंद करते हैं वो ये कि जिस एक ऐसे कलाकार के तौर पर आप अपनी पहचान चाहते हैं जिसे पूरी दुनिया में लोग सबसे ज़्यादा प्यार करते हों, क्या ये सही है?
देखिए क्या है कि ये क्रिएटिव लाइन जो है ये भगवान का जिसको भी आशीर्वाद मिलता है, वो अच्छा गायक हो, अच्छा वादक हो, इसको हज़म करना बड़ा मुश्किल होता है। और जिस आदमी को रिकॉग्निशन नहीं मिलती, जिस आदमी को जनता डिस्कार्ड कर देती है, जिस आदमी को लोग बुलाते नहीं और उसका गाना बजाना नहीं सुनते, तो वो ज़्यादा उसके अंदर गुस्सा आ जाता है, फ्रस्ट्रेशन आ जाता है। किसी ने एक लतीफ़ा सुनाया मुझे कि दो बहुत फक्कड़ म्यूज़िशियन आपस में मिले, कहने भाई सिगरेट पिलाइए, तो एक ने सिगरेट दी उनको, सिगरेट उन्होंने एक पफ लिया, कहने बस अब तुम और हम दो ही तो हैं म्यूज़िशियन दुनिया में। और जब दूसरा पफ लिया तो कहते वैसे तू भी क्या करता है। तो ये जो गुस्सा है, और जब आदमी नाकामयाब नहीं कर सकते उनको, क्योंकि हर म्यूज़िशियन अपने दिल दिमाग से अच्छा गाता है, अच्छा बजाता है। कोई भी कलाकार को हम बुरा नहीं कह सकते, क्योंकि वो साज सुर का ही काम कर रहा है, वही कामोद गा रहा है, वही ब्याह गा रहा है या बजा रहा है। तो ये जो कामयाबी है ये तो भगवान ही देता है, और लोगों का प्यार मोहब्बत ये भी इंसान की किस्मत में है तो मिलता है, और नहीं है तो नहीं मिलता है। और असली कामयाबी यही है कि जब लोग आपको प्यार करने लगे, नहीं तो कितना ही रियाज़ कर ले आदमी, अगर लोगों का आशीर्वाद और प्यार नहीं मिला तो वो रियाज़ बेकार है। एक दफ़ा हमको विलायत ख़ान साहब को रोम ले गए थे, उस्ताद विलायत ख़ान साहब। एक बहुत बड़ा फेस्टिवल था, इंटरनेशनल पोएट्स कॉन्फ्रेंस, शायद 70s की बात होगी मेरे ख़्याल से। हमारी वाइफ भी थी, हम और हम लोग एक ही फ़्लाइट में गए, विलायत ख़ान साहब और हम। वो इटली का एक बहुत बड़ा थिएटर का आर्टिस्ट था जो बुलाने पर्सनली आया था, और उसने हमको अपने घर में रखा, विलायत ख़ान साहब को। वो अपनी वाइफ के साथ गए थे, उनको एक अलग घर दे दिया था। फिर एक दिन वो आदमी मुझे पूछने लगा, हम लोग बैठे थे सब, मेरी वाइफ भी थी, कि हम पब्लिसिटी में आपका नाम कैसे लिखें। अब ये बड़ी बेवकूफ़ी की बात है कि हमसे पूछ रहे हैं। तो हमने कहा नहीं भाई, जैसा आपकी इच्छा हो, हम इसमें हम क्या कह सकते हैं।
तो हमारे इर्द गिर्द लोग जो थे, ये लिखिए, वो लिखिए, फलाना लिखिए, तो मैंने कहा नहीं, जो आपकी इच्छा हो। तब वो कहता है कि नहीं, ये मेरी मजबूरी है, क्योंकि उस्ताद विलायत खां के साथ उनके कॉन्ट्रैक्ट में ये लिखा था कि मैं इतना पैसा लूँगा, ये लूँगा, वो लूँगा, और मेरी पब्लिसिटी में लिखा जाए म्यूजिशियन ऑफ the century. तो जब वो सेंचुरी कह रहे हैं तो मुझे मजाक में ऐसा लगा कि मैं कह दूँ म्यूजिशियन ऑफ डबल सेंचुरी लिख दो, लेकिन वो दिमाग में ये बात आई, लेकिन मैंने बोला नहीं, क्योंकि मैं उनकी इज़्ज़त करता था और वो पूजनीय है, बड़े हैं हमारे बड़े भाई की तरह मैं उनकी इज़्ज़त करता रहा। मैंने कहा भी ये लिखो कि most loved musician of India, कोई उस्ताद की ज़रूरत नहीं, कोई विज़र्ड की ज़रूरत नहीं, बस most loved musician of India Amjad Ali Khan, बस। तो उसी तरह से पब्लिसिटी आई पूरा। तो सवाल यही है कि मज़ा इसी बात का है कि दुनिया आपको उस्ताद कहे या पंडित कहे, हम अपने मुंह से अपना नाम ustad amjad ali khan हमने तो कभी कहा ही नहीं, ना अपने लेटर हेड में हमने छपा कभी। आप हमारे लेटर हेड देखिए, विजिटिंग कार्ड देखिए, सिर्फ amjad ali khan. भाई दुनिया ने 14-15 साल की उम्र से दुनिया कहने लगी ustad amjad ali khan, तो वो उसका एक आशीर्वाद है, कोई हमारा उसमें कंट्रोल नहीं है या कोई हमारी इसको ये मिलता है, ये आप डिमांड नहीं कर सकते इसको। और जब लोगों का प्यार आशीर्वाद मिलता है और जितने बड़े बड़े अवार्ड मिल जाते हैं इतनी कम उम्र में, जब sarod सम्राट प्रयाग संगीत समिति ने, तो जिम्मेदारी बढ़ जाती है बहुत ज़्यादा। और जिम्मेदारी इस बात की ज़्यादा रहती है कि हमारे ज़रिए किसी का नरादर ना हो, हमारे ज़रिए किसी का दिल ना टूटे, जाने अनजाने में को हमसे कोई ऐसी गलती ना हो जाए। जो अभी कॉन्फ्रेंस में नागपुर में एक फेस्टिवल में हम गए थे और हम वहाँ बड़ी देर तक बैठे थे ग्रीन रूम में। हमसे पहले कोई यंग एक गाना गा रहा था, यंग कलाकार। तो ऑर्गेनाइज़र ने ये महसूस किया कि हम बहुत देर से इंतज़ार कर रहे हैं, तो उसको चिट पहुंचा दी बेचारे को, गायक को, कि बस बंद करो, खान साहब आ गए। अचानक उसका गाना बंद हो गया।
तब हमने बाद में पता लगाया, वो मुझे कहा चलिए चलिए जल्दी चलिए, तो अरे गाना बजाना बंद हो गया। फिर रात को हमें ऐसा बड़ा बुरा लगा कि भाई ये उस बहुत अच्छा गा रहा था वो, उसको बंद कैसे करा दिया। तो मैंने उसको फिर फ़ोन किया, मैंने कहा भाई आप मेरी वजह से आपका ऐसा हुआ है तो मैं I am very sorry about it. तो फिर बेचारा सुबह होटल में आ गया मिलने के लिए, कहता नहीं नहीं मैं तो आप ही को सुनने आया था। नहीं नहीं, मैंने कहा मुझे बहुत आनंद आ रहा था आपका गाना सुन के, और ऐसा करना नहीं चाहिए ऑर्गेनाइज़र को, पहले ही टाइम दे दे कि भाई 10 मिनट गाओ 15 मिनट गाओ, वो गाते में आप चिट पहुंचा देते हो। फिर नहीं आप बहुत देर से इंतज़ार कर रहे थे ग्रीन रूम में, नहीं मैं कोई बात नहीं। तो ये सब चीज़ों का एहसास उस बच्चे के दिल पे क्या गुजरी होगी, उसके दिल पे क्या लगा होगा कि अचानक वो बंद करके उठ के चला गया। तो इन बातों का ध्यान रखना पड़ता है।
उस्ताद जी, आपने हमारे लिए समय निकाला, आपका बहुत बहुत दिल से आभार और ढेर सारी शुभकामनाएं हमारे पूरे श्रोताओं की तरफ से, दर्शकों की तरफ से, पूरे भारत की तरफ से कि आप ऐसे ही हम सबको संगीत के जो आपके रस हैं उनमें डुबोते रहें, आप दीर्घायु हों और हमें खूब सारी जो अच्छी अच्छी बातें हैं आपके संगीत के ज़रिए, नए नए सुरों के ज़रिए, नई नई रागों के ज़रिए, वो हम तक पहुंचाते रहें। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद।